नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में कवर करेंगे कि हमारे देश के अंदर अभी health star rating इंट्रोड्यूस होने जा रही है, या कहेंगे अपनाएगा FSSAI. अब ये क्या होता है health star rating, इससे पहले कौन सी रेटिंग हम यूज करते थे, लेबलिंग यूज करते थे हम, आज कहेंगे अभी कर भी रहे हैं, अभी इसको अपनाने की बात हो रही है। जैसे आप कोई प्रोडक्ट लेने जाते हो दुकान में तो आपको वहां पर कुछ चीजें लिखी हुई मिलती हैं कि इसके अंदर प्रोटीन कितना है, इसके अंदर शुगर कितनी है, इसके अंदर फैट कितना है, तो ये सारी चीजें वहां पर आपको लिखी हुई मिलती हैं। अब कहीं ना कहीं एक health star rating लेके आई जा रही है। अब रेटिंग दी जाएगी उस प्रोडक्ट के ऊपर, फ्रंट में दी जाएगी ताकि लोगों को समझने में हेल्प मिले कि ये फूड जो, ये जो पैकेट आपने लिया वो हेल्थी है या अनहेल्थी है। तो इन तमाम बातों को इस वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से कवर करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता दूं, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि food security, food safety standard authority of India यानी FSSAI के द्वारा प्लान किया जा रहा है यहाँ पर health star rating को इंट्रोड्यूस करने के लिए। ये क्या काम करते हैं, ये इसलिए अडॉप्ट कर रहे हैं ताकि जो कंज्यूमर है, जो उपभोक्ता है, वो अनहेल्थी चीजों को कंज्यूम ना करे और हेल्थी चीजें वहां पर वो प्रमोट कर सके। तो यहां पर एक तरीके से FSSAI का तो ये प्लान है, लेकिन जो चालीस, जो चालीस ग्लोबल हेल्थ एक्सपर्ट हैं उन्होंने कहा है कि जो FSSAI के द्वारा जो health star rating इंट्रोड्यूस की जा रही है वो कहीं ना कहीं नॉट evidence-based है, यानी उसके ऊपर रिसर्च नहीं हुई है, और ये जो नॉट evidence-based है वो फेल हो जाएगी आने वाले टाइम में लोगों का बिहेवियर चेंज करने में कि वो अनहेल्थी से हेल्थी की तरफ जाए। वो मतलब कि हेल्थी से अनहेल्थी की तरफ जरूर चले जाएंगे क्योंकि इसके अंदर कोई एविडेंस नहीं मिलते हैं जो FSSAI के द्वारा ये इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। क्लियर। अब FSSAI के बारे में देखिए, इसकी शुरुआत या फिर कहें ये एक ऑटोनॉमस स्टैच्यूटरी बॉडी है जो बनाई गई थी food safety and standard act 2006 के द्वारा। यहां पर आपको इमेज के अंदर कुछ हेल्थ इंडिकेटर दिख रहे होंगे। ये हो गया जो ट्रैफिक लाइट जैसा होता है, एक ट्रैफिक लाइट होता है, एक समरी इंडिकेटर है। ये काफी ज्यादा, ये वाला जो आप देख रहे हैं रेफरेंस इंटेक और गाइडलाइन डेली अमाउंट, ये इंडस्ट्री का फेवरेट है। और ये, ये यहां पर आप देखेंगे ना वार्निंग लेबल, ये बहुत बेस्ट एक एग्जांपल है। अगर ये इंट्रोड्यूस होता है भारत के अंदर, खैर ये तो नहीं हो रहा, अगर ये इंट्रोड्यूस होता है तो बहुत हेल्प मिलेगी। अब आप सोचेंगे कि किसी पैकेट के ऊपर ये लिखना क्या जरूरी होता है और इससे क्या हेल्प मिलती है सरकार को, इससे क्या हेल्प मिलती है कि उसके अंदर प्रोटीन बता दिया, उसके अंदर शुगर बता दी कितनी है, उसके अंदर फैट बता दिया, सैचुरेटेड फैट बता दिया कितना है, तो उससे सरकार को क्या हेल्प मिलती है। तो इन तमाम बातों को हम देखेंगे। अब देखिए, ये जो आप यहाँ पर जैसे मैंने कहा ना, ये सबसे बेस्ट तरीका है। इसके अंदर क्या है कि ग्राफिक यूज की गई है। यहाँ पर लोगो आपको देखने को मिलेगा कि ये लोगो है, ये काफी अंडरस्टैंडिंग है, बहुत इजी टू, मतलब कि हर कोई इसको समझ लेता है और बहुत हेल्प मिलती है जो कंज्यूमर होता है वहां पर प्रोडक्ट के बारे में जानने में।
ये वाला जो स्टैंडर्ड है यहाँ पर रेफरेंस इंटेक और गाइडलाइंस डेली अमाउंट, इसके अंदर यहाँ पर आपके सामने यहाँ सेवेंटी केजी, सेवेंटी ग्राम लिखा होगा और सेवेंटी ग्राम में ट्वेंटी फोर परसेंट यहाँ पर फैट दिया होगा। तो ये बता रहा है कि यहाँ पर परसेंटेज में दी जाती है और ये काफी ज्यादा नंबरिंग यूज करता है। नंबरिंग यूज करने के ज्यादा के कारण ये जो सिस्टम है वो पजलिंग हो जाता है, लोगों को ये समझ में नहीं आता। इंडस्ट्री का फेवरेट है क्योंकि इंडस्ट्री तो चाहती है ना कि हम पजल कर सके और अपना प्रोडक्ट बेच सके। यहाँ पर पजल नहीं होता इंसान, यहाँ पर उसको अच्छे से समझ में आ जाता है, इसलिए ये कंज्यूमर के पर्सपेक्टिव से काफी अच्छा है। ये दोनों लगभग एक जैसे ही हैं। यहाँ पर यहाँ आपके सामने देखने को मिलेगा कलर यूज किया गया है, रेड जो है वो हाई के लिए, मीडियम के लिए, लो के लिए यहाँ पर कलरिंग दी गई है। ये यहाँ पर आप देखेंगे ना तो एडोप्टेड किया गया है। जैसे ये ट्रैफिक लाइट जो है ये यहाँ पर यूके के द्वारा दो हज़ार छह में, इक्वाडोर को दो, इक्वाडोर ने इसे दो हज़ार चौदह में, ईरान ने दो हज़ार सत्रह में, श्रीलंका ने दो हज़ार सोलह में यहाँ पर इन सब चीजों को मतलब कि एडोप्ट कर लिया था। ये जो आप समरी इंडिकेटर देख रहे हो ये एक रेटिंग के तरीके से ही है। अभी जैसे FSSAI जो है वो हाँ यहाँ पर हेल्थ स्टार रेटिंग इंट्रोड्यूस करने जा रहा है, HSR इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, एक तरीके का वही है। इसमें A B C D E ये पांच इंडिकेटर यूज हो जाते हैं। वहां पर हम हाफ से लेके फाइव रेटिंग तक देने वाले हैं। यहाँ पर A B C D E पांच अल्फाबेट यूज किए जाते हैं। और ये जो है एडोप्ट किया गया है न्यूजीलैंड के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, इसके अलावा फ्रांस, बेल्जियम, लग्जमबर्ग, इनके द्वारा ये अडोप्ट किया गया है। ये ये वाली जो रेटिंग है वो अडोप्ट की गई है मलेशिया, थाईलैंड, इनके द्वारा ये इंडस्ट्री ये यूज की गई है। और ये कहें कि ये काफी ज्यादा इजी हो, मतलब कि काफी ज्यादा फेवरेट है किनका, जो इंडस्ट्री है उनका, इंडस्ट्री का फेवरेट है, क्योंकि लोगों को समझ में नहीं आता क्योंकि इतनी ज्यादा नंबरिंग इसके अंदर यूज की जाती है। और ये सबसे बेस्ट है, इसको यूज किया जाता है चिली में, पेरू में, Mexico, Israel, Uruguay, Brazil, Colombia, Canada, इन सब जगह इस लेबलिंग को यूज किया जाता है। काफी इजी है, इजी टू अंडरस्टैंड है, एक क्लियर इंफॉर्मेशन दे देता है, मोस्ट एडवांस टाइप है, अच्छे से समझ पाते हैं। हो गया, अब आगे चलते हैं। अब बैकग्राउंड की बात करते हैं, आज तक हम क्या यूज कर रहे थे। अभी तो हम जैसे मैंने कहा HSR यानी हेल्थ स्टार रेटिंग जो है वो FSSAI जो है वो इंट्रोड्यूस करने वाला है। इससे पहले क्या यूज होती थी? इससे पहले यूज होती है, अभी भी हो रही है, उसका नाम है Front of Package Labelling. ये क्या होता है इसको भी समझाएंगे। देखिए front of front of package labelling जो है इसकी सिफारिश पहली बार दो हज़ार चौदह में FSSAI के द्वारा दो हज़ार तेरह में गठित एक कमेटी के द्वारा की गई थी। उस कमेटी ने कहा था कि हमें ये FOPL इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए। तो दो हज़ार उन्नीस में FSSAI ने जो खाद्य सुरक्षा मानक लेबलिंग और प्रदर्शन विनियम मसौदा पर अधिसूचना जारी किया था और यहां पर इस draft mandate colour coded label on food item, यहां पर कलर कोडेड लेबल को अनिवार्य कर दिया गया था फूड आइटम्स के ऊपर।
दो दिसंबर 2019 में आते आते FSSAI ने FOPL को सामान्य लेबलिंग नियमों से अलग कर दिया था और अब फरवरी 2022 की बात करें तो FSSAI जो है यहाँ पर Front-of-Package Labelling के लिए अपने ड्राफ्टों में Health Star Rating को अपनाने जा रहा है, इसका फैसला लिया है। ओके, अब ये Health Star Rating क्या है? Health Star Rating आपके सामने की इमेज लगी हुई है, इस तरीके की रेटिंग दी जाएगी। मतलब आपके सामने कोई प्रोडक्ट आप खरीदते हो तो उस प्रोडक्ट में आपके ऊपर फ्रंट में ही एक रेटिंग दी जाएगी, ये कितना हेल्थी है कितना अनहेल्थी है, लेकिन रिटेलिंग नहीं होगी। यहाँ पर यहाँ तक कि स्टार लगा दी जाएंगे कि 3.5 स्टार या हाफ स्टार से स्टार्ट हो जाता है, यहाँ पर हाफ स्टार से 5 स्टार तक यहाँ पर रेटिंग दी जाएगी। जैसे कि यहाँ पर जो HSR फॉर्मेट है वो साल्ट, शुगर, फैट ये कितना है किसी प्रोडक्ट के अंदर, उसके आधार पर ये HSR डिसाइड होगा। और ये एक तरीके से फर्स्ट सच इन इंडिया यानी पहले टाइप का होने वाला है हमारे देश के अंदर, जो हेल्प करेगा लोगों की। अभी हेल्प करेगा नहीं करेगा वो तो आने वाला टाइम बताएगा, लेकिन जो FSSAI के द्वारा कहा जा रहा है कि ये हेल्प करेगा लोगों को अनहेल्थी फूड से दूर करने में, हेल्थी फूड जो है वो लोग अपनाएंगे और एक मार्गदर्शन करने वाला है ये। ओके, अब हम जो front of, front of pack ये जो यूज कर रहे हैं, लेबलिंग सिस्टम जो यूज कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, देखिए FOP Labelling System को लंबे समय से उपभोक्ताओं को स्वास्थ्य, स्वस्थ भोजन मतलब कि इसकी तरफ आकर्षित करने के लिए इसको यूज किया जा रहा था। और इसमें एक तरीके से लेबलिंग कलर यूज किया जाता था कि रेड कलर हो गया जो हाई चीज को दिखाता है कि इसके अंदर हाई मात्रा में एनर्जी या हाई मात्रा में शुगर है, तो इन सब चीजों को दिखाया जाता था। ये लेबलिंग जो है ये ऐसे ही काम करता है जैसे आप सिगरेट का कोई पैकेट देखते हैं तो उसके ऊपर आपको एक गंदी सी एक बहुत भयानक तस्वीर आपको दिखती है, ठीक ऐसे ये हेल्प करता है। अब जैसे जैसे भारत के अंदर आप देख रहे हैं डेवलपमेंट हो रही है, देश आगे बढ़ रहा है, तो भारत के अंदर लोगों का जो खाने की जो एक हैबिट है वो चेंज हो रही है। हमारे देश में हम देख रहे हैं कि जो प्रोसेस्ड या फिर अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड होता है जैसे आपने बर्गर देखा, बर्गर एक अल्ट्रा प्रोसेस्ड, काफ़ी प्रोसेस से जो गुजरता है, अल्ट्रा प्रोसेस होता है। आइसक्रीम हो गई, चिप्स हो गई, ये सारी चीज़ें जो हैं वो अल्ट्रा प्रोसेस्ड में आ जाती हैं। तो हमारे देश में इनका जो है वो सेवन बढ़ता जा रहा है, जिससे क्या है भोजन यहाँ पर हम देखें कि मोटापे और काफ़ी सारी बीमारियां जो हैं हमारे सामने उभर के आ रही हैं। यहाँ पर अगर मैं आपको फ्रंट ऑफ लेबलिंग सिस्टम के बारे में बताऊं तो इसको इंट्रोड्यूस जब किया गया था तो यहाँ पर कहा गया था कि जो फूड आइटम है वो डिस्प्ले करेंगे कि कितनी कैलोरीज हैं, कितना saturated, saturated trans saturated and trans fat है, साल्ट है, इन सब चीज़ों को वो एक लेबल करके वहां पर दिखाएंगे। साथ ही साथ वो कलर का भी यूज करेंगे, रेड कलर वो यूज करेंगे अगर उसके अंदर शुगर है जो 10% से ज़्यादा है तो वहां पर वो रेड कलर दिखाएंगे। और सेम टू सेम मतलब कि अगर ट्रांस फैट मोर देन 1% है तो इन सब चीज़ों को वो कलर करके दिखाएंगे।
और यहाँ पर FSSAI ने एक तरीके से बहुत टाइम पहले ये चेंज 2019 में ये चेंज भी किया था, जो वेजिटेरियन है उनके लिए पहले सर्कल कलर का एक ग्रीन कलर का सर्कल हुआ करता था, आ, मैं ये ग्रीन कलर का एक सर्कल हुआ करता था ताकि ये बताता कि ये वेजिटेरियन है। अब उसको बदल के उन्होंने ट्रायंगल कर दिया था ताकि जो कलर ब्लाइंडेड है उन लोगों को समझ में आए कि ये जो शेप है वो किसके लिए है। ओके, अब आगे चलते हैं। अब विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने भी एफ ओ पी लेबल, देखिए ये हमारे देश में तो है नहीं कि हमने इंट्रोड्यूस किया है, ये बहुत सारे देशों में चलता है। तो डब्ल्यू एच ओ ने एफ ओ पी लेबल को काफ़ी अच्छा बताया। उन्होंने कहा है कि इससे लोगों को काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है, फ्रंट में ही होते हैं तो उनकी एक नज़र पड़ जाती है इसके ऊपर कि इसके अंदर क्या-क्या होने वाला है। और उनको अगर और ज़्यादा जानना होता है तो पैकेट के पीछे सारी डिटेल दी हुई होती है कि इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें एडिड हैं। साथ ही साथ एक कोडेक्स एलिमेंटेरियस कमीशन, ये भी एक फूड स्टैंडर्ड कमीशन है जो मतलब कि निर्धारित करता है कि फूड के अंदर क्या-क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। तो इसने भी एफ ओ पी लेबलिंग को काफ़ी अच्छा बताया है कि इस तरीके से डिजाइन किया गया है कि लोगों की एक हैबिट बदली जा सकती है। हमारे देश में या फिर कहें कि भोजन के लिए जो स्वास्थ्य रेटिंग प्रणाली है उसकी जरूरत क्यों पड़ती है, इससे हेल्प क्या होने वाली है। देखिए FOPL जो लागू होता है, जिन देशों में भी लागू आप देखेंगे, बात करेंगे तो वहां पर एक सकारात्मक आपको एक पॉजिटिव रिव्यू मिलेगा, क्योंकि उपभोक्ताओं के व्यवहार में चेंज आया है। वो लोग जो हैं जो अनहेल्थी फूड खा रहे थे वो हेल्थी फूड की तरफ गए हैं, जिससे क्या है कि सरकारें जो हैं वहां की सरकारों को डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जो स्वास्थ्य के ऊपर खर्च कर रहे हैं उनमें कमी आई है। चिल, चिली हो गया, ब्राजील हो गया, ये उन देशों में शामिल हैं जहां पर फूड पैकिंग पर हाई इन की चेतावनी के लेबल अपनाया गया है, जो क्या कर रहा है कि अस्वास्थ्यकर जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड जो फूड फूड सिस्टम है या फूड आइटम है या जो भी जो पीने वाले जो पदार्थ हैं उनकी खपत कम करने में भी सफल हुआ है चिली और ब्राजील इस तरीके की लेबलिंग करके। एक स्वास्थ्य जीवन शैली को बढ़ावा देना। अब देखिए भारत में जैसे आप Front of Package चेतावनी लेबलिंग एक स्वस्थ जीवन की शैली को बढ़ावा देता है। आ, इसके लिए व्यापक रणनीति एक प्रमुख गठन है, मतलब कि एक सही तरीके से इसको आगे बढ़ाना चाहिए। उपभोक्ताओं को जैसे चीनी, सोडियम, संतृप्त वसा, ट्रांस ट्रांस वसा या कुल वसा में उच्च उत्पादों की पहचान करने सक्षम बनाता है। लोगों को पता चलता है इसके अंदर क्या-क्या ऐड किया गया है और कहीं ना कहीं इससे बीमारियां भी कम होने का मतलब एक हेल्प मिलती है इससे। अब कुछ चिंताएं दोनों ही सिस्टम से हैं। आप FOPL की बात कर लें या HSR की बात कर लें, FOPL की ऐसी कि भाई ये उन लोगों के लिए ही आ, है जो जो लोग पढ़ सकते हैं, उस चीज़ को समझ सकते हैं, पढ़े लिखे लोगों के लिए ही है, क्योंकि जो पढ़े लिखे नहीं है उसको समझ नहीं पाएंगे और वो उनके लिए एक अनहेल्थी चीज़ ये चली जाती है। वहीं HSR की अगर मैं बात करें तो HSR जहां पर आप एक रेटिंग की बात कर रहे हो, आप स्टार दोगे उनको, तो कहीं ना कहीं ये जो स्टार जो प्रणाली है ये इंडोर्समेंट का काम करेगी प्रोडक्ट का, यानी उसको बढ़ाएगी कि ये काफ़ी अच्छा है इस चीज़ को, तो वो इंडोर्समेंट में आएगी ना कि इंफॉर्मेशन देने के। तो प्रॉब्लम तो है, दोनों ही सिस्टम में है। तो हम हमें क्या करना चाहिए? हमारे देश का अगर आप ज्योग्राफी मतलब कि एक कंडीशन देखें तो हमारे देश में जितनी अगर जनसंख्या है उसमें बहुत सारी जनसंख्या ऐसी है जो पढ़ लिख नहीं सकती, तो उनको ध्यान में रखते हुए हमें एक जो पिक्चर है उसका यूज किया जाना चाहिए, ग्राफिक है उसका यूज किया जाना चाहिए। मतलब कि आप जब भी पैकेट पे देखें तो उसके ऊपर कुछ ना कुछ एक ऐसा लोगो लगा दिया जाए ताकि लोगों को पता चले कि ये एक ऐसा लोगो, लोगों की बात कर रहा हूँ, ये प्रोनाउंसिएशन में दोनों ही हो जाएगा, ताकि जितने भी जो हमारे देश में लोग हैं उनको पता चले कि लोगो जो है ये यहाँ पर इस चीज़ को दर्शा रहा है। जो अगर आप पिक्चर का यूज़ करेंगे तो लोगों को अच्छे से समझ में आएगा। जैसे चिली, ब्राज़ील, इन जगह पे मैंने आप लोगों को बेस्ट एग्जाम्पल दिया था ना, वो काफ़ी बढ़िया है। तो ये हेल्प करेगा लोगों को समझने में कि ये जो फूड आइटम आपने लिया है वो कितना हेल्थी है, कितना अनहेल्थी है। अब कहा जा रहा है कि हमें बहुत ज़्यादा रिसर्च एंड डेवलपमेंट की ज़रूरत है, ताकि यहाँ पर अगर आप कोई भी सिस्टम अगर लागू कर रहे हो तो उसके ऊपर एक रिसर्च होनी बहुत ज़रूरी है कि आप वो इंट्रोड्यूस क्यों कर रहे हो, लोगों को समझना आना चाहिए, उसके ऊपर रिसर्च होनी चाहिए और लोग उसको स्वीकार करें, इसके ऊपर भी रिसर्च हो, प्रॉपर रिसर्च हो, और साथ ही साथ साइंटिफिक हो और पब्लिक हेल्थ को इंटरेस्ट में रखा जाना चाहिए। आप अगर कोई भी लेबलिंग अगर इंट्रोड्यूस कर रहे हो उसके पीछे एक साइंटिफिक फैक्ट आप रखना होगा, आपको कमर्शियल इंटरेस्ट हटाकर जनता का इंटरेस्ट वहां पर लाना होगा। साथ ही साथ लेबल का चुनाव वैज्ञानिकता और वैज्ञानिकता पर आधारित होना चाहिए और पब्लिक इंटरेस्ट इनको सेंटर में रख के किया जाना चाहिए। तो ये हो गया हमारे सामने HSR से रिलेटेड जो FSSAI जो है अभी इंट्रोड्यूस करने जा रही है। उम्मीद करता हूं कि ये आप लोगों को जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर सकते हैं चैनल को भी, वीडियो को भी, क्योंकि आपके इस कदम से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.